भारत बड़ा देश, बड़े बड़े रिलीजन्स और उनसे जुड़ी रीति रिवाज, इनमें से एक Kanwar Yatra. लोग सावन के महीने में गंगा जल लेकर अपने इष्ट पर चढ़ाते हैं। बहुत से लोग कई सौ किलोमीटर पैदल चलते हैं, तभी जाकर संभव हो पाता है। धार्मिक आस्था का मामला है, इसीलिए क्यों करते हैं, कैसे करते हैं, उन पर ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे। बात होगी भारत की राजधानी में इस यात्रा पर हुए एक आक्रमण की और मैग्सेसे अवार्ड जीतने वालों द्वारा आक्रमण पर प्रश्न करने की अपेक्षा यात्रा पर ही प्रश्न उठा देने की। आपकी आंखों के सामने पीएफआई का दो का स्वप्न आपको धरातल पर उतरता दिख जाएगा। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aaj ki taza khabar. कौन है वो पांच लोग जो जाकिर नाइक का बिस्तर गर्म करते हैं? The red file के आज के एपिसोड में देखें भारद्वाज ब्रदर्स पर। इस वीडियो को देखने के बाद लिंक पिन कमेंट में है। 20 जुलाई 2022 सूरज उसी तरीके से निकला, लोग उसी तरीके से काम पर गए और कांवड़ यात्री भी उसी अनुशासित प्रक्रिया से कांवड़ ला रहे थे। अचानक Delhi के सीलमपुर में मांस के टुकड़े कांवड़ यात्रियों पर फेंक दिए जाते हैं।
हम क्या घर छोड़कर इसलिए आते हैं कि जो हम मांस के टुकड़े को लेके जाए, हम लेके आ रहे हैं गंगा जल, हम जान निकल जाए हमारी चाहे।
जब जनसंख्या आंकड़ों की जांच करते हैं तो पता चलता है कि सीलमपुर विधानसभा सीट शांतिप्रिय लोगों से भरी हुई है। क्या बात है। यात्रा पर गंदगी फेंकने वाला वीडियो भी है, पर वो दिखाना उचित नहीं है तो रहने देते हैं। वैसे भी सुअर नाली में बैठा है ऐसा कोई आपसे कहता है तो उस पर शक नहीं करना चाहिए। वैसे भी गृह मंत्रालय सूचना जारी कर चुका था कि कांवड़ यात्रियों पर शांतिप्रिय अरबी खेल खेला जा सकता है, सुरक्षा बढ़ाने के आदेश भी दिए गए थे। अब यह सब हुआ, कांवड़ियों ने रोष भी प्रकट किया, पुलिस आई, उसके बाद मामला कागज पर उतर गया, जिसका होना जाना क्या ही है, सबको पता ही है। कितना मीडिया ने इसे कवर किया ये आप भी जानते ही होंगे। हाँ, इसके बाद कांवड़ यात्रा के नुकसान पर चर्चा अवश्य हुई, वो आगे बताता हूं मैं आपको। परंतु क्या ये आक्रमण पहला ऐसा आक्रमण था? जी नहीं, हर साल होता है। राजस्थान के टोंक में 2018 में कुछ ऐसा हाल था।
राजस्थान के टोंक जिले के मालपुर कस्बे में कांवड़ यात्रा पर एक समुदाय विशेष के लोगों ने पथराव कर दिया है। पथराव और बाद में लाठियों पर अन्य धारदार हथियारों से जो पथराव किया गया, आप देख सकते हैं इन विजुअल में कांवड़ियों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। एक खास समुदाय के लोगों ने इन कांवड़ियों पर पथराव किया है, जिसके बाद राजस्थान के टोंक जिले में काफी स्थिति संवेदनशील हो गई है, सेंसिटिव हो गई है। इस इलाके में अभी
2019 में उत्तर प्रदेश के बदायूं में ट्रैक्टर पर आ रही कांवड़ियों पर अचानक से ईदगाह के सामने फूल बरसने लगते हैं। थोड़े कठोर फूल थे, सर फोड़ने के काम आते हैं। और साला ये इतने कठोर फूल इकट्ठे कैसे करते हैं, अवेलेबल कहाँ से होते हैं? हाँ, शाहीन बाग में बिरयानी अपने आप प्रकट होती थी, तो कहीं ये पत्थर आई मीन फूल जो है अपने आप प्रकट होते हो। अगस्त 2019 में जयपुर में कांवड़ यात्रा पर सरफोड़ू फूल बरसे। अगस्त 2018 में बिहार में शांतिप्रिय घटनाएं घटी। एक कांवड़िया का तो दी एंड ही हो गया, महिलाएं तक नहीं छोड़ी गई। 2017 में बरेली में एक शांतिप्रिय भीड़ अपने शांतिप्रिय क्षेत्र में तीन घंटे तक कठोर फूल यानी पत्थर लेकर प्रतीक्षा में बैठी रही। पुलिस की उपस्थिति में सर फोड़े गए। यही फतेहपुर राजस्थान में भी हुआ और यही बागपत में, दोनों जो केस मैंने अभी 2018 के ही बताए हैं, 2019 में हरियाणा के अंदर भी यही हुआ। तो यह है जी हर साल का खेल। इस साल सीधा यात्रा पर ही गंदगी फेंकी गई है, तो कुछ साल में ये भी नया नॉर्मल बन जाएगा। पर जब ऐसा हुआ तो Ravish Kumar ने पता है क्या लिखा था, वो आगे देखते हैं। रवीश जी ने कांवड़ यात्रा पर मांस के टुकड़े फेंके जाने वाले दिन कहा कि कांवड़ यात्रा में उद्योगपतियों का योगदान और बलिदान। आगे बताया कि कांवड़ यात्रा से उद्यमियों के उनतीस सौ करोड़ रुपए डूब गए। आगे रवीश जी उलाहना मार रहे हैं अमर उजाला को कि भाई इस नुकसान की सूचना आपने मेन पेज पर क्यों नहीं छापी है, और मीडिया को भी इस नुकसान को कवर नहीं करने के लिए वो एक प्रकार से गाली देते हुए अच्छे से प्रतीत हो रहे हैं। आज तक मैं सुनता आया था कि भाई तीर्थ जाने से जो है वो इकोनॉमी पर अच्छा असर पड़ता है, बढ़ती है वो। हज यात्रा दो साल बंद रही थी तो सऊदी को पता है कितना नुकसान हुआ था। 2019 में वहां पहुंचे हाजियों ने 12 बिलियन डॉलर दिए थे, सात प्रतिशत सऊदी की जीडीपी। कुंभ का मेला तीर्थ के कारण 150 बिलियन डॉलर का बिजनेस है, पर रवीश जी ने नुकसान निकाल लिया है तो अच्छा है भाई, कुछ देख के ही निकाला होगा इन्होंने। पूरी गुणा भाग में कावड़ के दौरान जो तीर्थ बिजनेस होता है वो जोड़ा ही नहीं होगा। पर अभी और गजब दिखाता हूँ। किसान आंदोलन से रोज तीन से चार हजार करोड़ का नुकसान हो रहा था भारत की अर्थव्यवस्था को, पर रवीश जी तो आंदोलन को ऐसे कवर कर रहे थे जैसे इनका कच्चा सिंधु बॉर्डर पर सूखता हो। शाहीन बाग में सड़क रोको आंदोलन में पेंगुइन्स बैठी थी, डेढ़ सौ करोड़ का नुकसान हो रहा था। रवीश जी आ, की कवरेज ऐसी थी जैसे इनके मुंह में भी कोई दे देता हो कुदरती बिरयानी का एक गप्पा। पता नहीं क्या प्रायोरिटीज़ हैं भाई की, पर मीडिया का कावड़ियों को गाली देना कोई नई बात नहीं है। बिजनेस स्टैंडर्ड्स के अनुसार कावड़िए जॉबलेस हैं, कोई काम नहीं है तो ये काम कर रहे हैं। टोंक में कावड़ियों पर सरफोड़ू फूल बरसाए गए थे, पर हेडलाइन डाली गई थी कावड़िया मैनेस। एक कावड़िए को शांति दूत ने ऊपर पहुंचा दिया। टेलीग्राफ की हेडलाइन थी उस पर कि कावड़िया बाइक से टकराया तो एक मारा गया। साला ये तक नहीं लिखा गया कि जो जिसका दी एंड हुआ वो कावड़िया ही था। आउटलुक ने सड़क पे कावड़ियों के चलने को कावड़ियों का आतंक ही कह दिया था।
शरद पवार ने कहा था कि ये साला बेरोजगार लोग हैं, इनका ही काम है ये, तो इनके पास कुछ काम नहीं है तो ये कर रहे हैं, या फिर कावड़ियों के गले में कौन घंटी बांधेगा, इस प्रकार की हेडलाइंस हमेशा से छपती आई हैं। भारत के बीचों बीच कांवड़ यात्रा की सुरक्षा बढ़ानी पड़ती है क्योंकि अमरनाथ में कुछ होता है। एमएचए इस साल भी अलर्ट जारी कर चुका है।
देखिए, जिस प्रकार के अलर्ट आ रहे हैं उनको ध्यान में रखते हुए कोई भी शरारती तत्व माहौल खराब करने के लिए किसी भी कावड़ यात्री पे हमला कर सकता है। रात्रि में विश्राम कर रहे हैं उस समय उन पर हमला किया जा सकता है, कोई अन्य घटना घटित हो सकती है। इसलिए जहां भी उनका रात्रि विश्राम हो उसके आसपास का सुरक्षा का वातावरण बेहतरीन होना चाहिए। जहां जिस रूट पर भारी मात्रा में कावड़ यात्री चलें वहां पर ट्रैफिक डाइवर्जन की व्यवस्था हो और ट्रैफिक डाइवर्जन इस रूप में हो कि किसी को भी उसका उल्लंघन करने की परमिशन न हो।
जिस पर अटैक हो रहा है, जिस पर पत्थर बरसाए जा रहे हैं, उसी को मीडिया खाने को तैयार है। गिने चुने कुछ इंसिडेंट्स की वजह से जिसमें किसी कांवड़ यात्री से कोई गलत कार्य हुआ है। अभी सेम मीडिया ने ताजिए के समय क्या कवरेज की है वो, अ, कवर करेंगे किसी और दिन रेड फाइल्स के अंदर, जो भारद्वाज ब्रदर्स पर आता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ उसका, क्योंकि इस वीडियो में इतना ही समय होता है। यहाँ पर आ, हम बस कावड़ियों की बात कर ले तो बहुत है, वो हो गई, रिजल्ट आपके सामने है उसका। आपके ऊपर अब गंदगी भी फेंकी जाएगी और रवीश जी कहेंगे कि कावड़िए कावड़िए जो हैं वो नुकसान कर रहे हैं। एक्चुअल में वो कहना चाहते हैं कि ये कावड़ यात्रा को ही बंद कर दो, ऐसा प्रतीत होता है। आप लोग दोयम दर्जे के नागरिक हैं इस दारुल हरब में। बाकी मैं तो अब क्या ही बोलूँ, मैं बहुत भोला हूँ। आप कुछ कहना चाहते हैं रवीश जी को तो कमेंट करिए सुंदर सुंदर। बाकी इस चैनल को भाई साहब आप सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब ना करे जाएंगे तो पाप लगेगा। दूसरी तरफ बेल आइकॉन को दबा लीजिएगा और इसके साथ में आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं Patreon डॉट कॉम पर और दूसरी तरफ यूपीआई के माध्यम से, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मैं दे रहा हूँ। आप देख रहे हैं aaj ki taza khabar। जय हिंद, जय भारत।